जय हिंद फ्रेंड्स, हम देखने वाले हैं क्लास 12 के बच्चों के लिए कि उन्हें हिंदी में जीवन परिचय जो याद करने की एक समस्या रहती है कि किनका याद करें और किनका ना याद करें। इसके लिए हमने एक सॉल्यूशन आपके सामने रखा है। हम प्रॉमिस करते हैं कि जितने भी लोगों का नाम अभी हम आपको बता रहे हैं, इससे एक्स्ट्रा किसी का भी नाम इसमें आप लोगों को याद करने की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, आपने सही सुना, इससे ज़्यादा आप लोगों को किसी के बारे में याद नहीं करना है, किसी का जीवन नहीं याद करना है, जीवन परिचय। तो इसमें हम जितने लोगों का नाम बताएंगे आपको गद्य और पद्य दोनों में बताने वाले हैं, और जितने लोगों का नाम बता रहे हैं इससे एक्स्ट्रा आप लोगों को किसी भी व्यक्ति का जीवन परिचय नहीं याद रखना है, किसी भी लेखक और किसी भी कवि का। इसमें हम सबसे पहला नाम आपको बता रहे हैं गद्य में वासुदेव शरण अग्रवाल। जी हाँ, वासुदेव शरण अग्रवाल जी का सबसे पहले नंबर पे हमने इनको रखा है, आप इनका जीवन परिचय जरूर याद रखेंगे। दूसरे नंबर पे डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं, ये भी गद्य में, आपको इनको भी याद रखना है। तीसरे नंबर पे प्रोजी सुंदर रेड्डी और चौथे नंबर पे doctor A P J Abdul Kalam. और गद्य में सबसे लास्ट में यदि आप इन चारों लोगों का याद कर लिए हैं तो कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर। हम आपसे प्रॉमिस करते हैं कि इन पांच लोगों से ज़्यादा आपको किसी भी कवि का, किसी भी मतलब ये लेखक लोग हैं तो किसी भी लेखक का जीवन परिचय आपको नहीं याद रखना है, इससे एक्स्ट्रा नहीं पूछा जाएगा। और यदि इससे ज़्यादा जैसे कुछ आता भी है तो उसमें भी हर एक जो आपको तीन लोग चार लोगों में दिया जाता है तो उसमें से एक आपको इसमें ज़रूर मिलेगा। बाकी अब हम बात कर लेते हैं कि आखिर हमें पद्य में किन लोगों का याद करना है, कवि में किनका नाम याद रखना है, किनका जीवन परिचय याद रखना है। तो आइए हम लोग चलते हैं काव्य की ओर, दैट मीन्स पद्य की ओर, और वहाँ पे देखते हैं हम लोग। तो इसमें हमने आपके सामने सात ऐसे नाम रखे हैं, सात ऐसे कवि को हमने रखा है। क्यों सात रखे हैं? क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोग इसमें हैं, तो इस कारण से कुछ इम्पोर्टेंट लोगों को रखा गया है। बाकी आपको पहले पांच अलग रखे गए हैं, दो लोगों को अलग से। तो ऐसा इसलिए क्योंकि हम चाहते हैं कि आप यदि सात नहीं याद कर पा रहे हैं तो ये पांच ज़रूर याद रखिएगा, लेकिन वैसे हो सके तो सातों याद रख लीजिएगा। सबसे पहला नाम यहाँ पे आता है अयोध्या सिंह हरिऔध का, इनका जीवन परिचय आपको याद होना ही चाहिए। दूसरे नंबर पे मैथिली शरण गुप्त और तीसरे नंबर पे जयशंकर प्रसाद जी को।
और बात करें यदि चौथे नंबर पे तो हमें सुमित्रा नंदन पंत जी के बारे में याद रखना चाहिए और पाँचवें नंबर पे महादेवी वर्मा को। छठवें नंबर पे भारतेंदु हरिश्चंद्र और सातवें पे निराला, यानी कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी को आप याद करेंगे। अब हम आपको बता दें कि आपका समय जो है आपके पास कम बचा हुआ है, इसलिए आपका समय तो ज़्यादा नहीं लेंगे, लेकिन हम आपके सामने एक स्ट्रेटजी वीडियो के रूप में लाने वाले हैं। हो सकता है कि सर से बातचीत करने के बाद दोनों सर एक साथ मिलके जो है आपके लिए कुछ प्लान ऐसा करें ताकि जो उसमें बताया जाए कि किस तरीके से आखिर हम बोर्ड एग्ज़ाम को क्रैक क्रैक कर सकते हैं। बाकी हम देखते हैं, ऐसा कोई वीडियो यदि प्लान बनता है तो हम लोग लाएंगे। साथ साथ आप लोगों को क्लास दस के लिए भी ऐसा वीडियो मिलेगा जो क्लास दस के बच्चे हैं जीवन परिचय के बेस पर। और क्लास बारह में अभी पार्ट टू आने वाला है जो, और फिर पिछले साल के जितने भी क्वेश्चन पेपर हैं उनको हम जल्द ही सॉल्व कराएंगे। बाकी आप लोग कमेंट करते रहिएगा, क्योंकि कमेंट करने से हम लोगों का थोड़ा सा उत्साह यानी मोटिवेशन बढ़ता रहता है। तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा वीडियो में, कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट करते रहिए। तो thanks, take care, bye bye.